दिव्यांग जनों के विकास के लिए उनकी साहिता के लिए केंदर सरकार द्वारा अनेक योजनाएं चलाई जा रही हैं। उनलाइन आवेदन की साहिता से भी सरकार द्वारा दी गई सुविधाओं का लाब उठा सकेंगे। इस आईडी कार के प्रयोग से अब उन्हें रेल टिकेट, बस टिकेट, रिजर्वेशन में मिलने वाले आरक्षन का लाब उनलाइन टिकेट बुक करने में भी प्राप्त हो सकेंगी। ये आईडी कार पूरे देश भर में मानने होगा। आईडी कार को बनाने की जिम्मेदारी स्वास्तेविभाग को सौपी गई है। यूडी आईडी कार के लिए रेजिस्टेशन का कार्य देश भर में ब्लॉक वाइज कैम्प लगाकर किया जाएगा। इसके जानते हैं कि इस अनोखी विकलांगता आईडी कार योजना के लिए पात्रता क्या है। इसके लिए चलने में असहाय व्यक्ति, द्रिष्ट हीन व्यक्ति, सुनने में असमर्थ व्यक्ति, बोलने में असमर्थ व्यक्ति, लंबे समय से तंत्रिका संबंधी रोग से पीडित व्यक्ति मानसीक्रोगी रक्तसंबंधी विकारों से पेडित बहु विकलांगता से ग्रस्त व्यक्ति पात्र होंगे। ऐसे व्यक्ति जिनकी विकलांगता 40 प्रतिशत से अधिक है वो इस ID कार्ड के लिए पात्र होंगे। इस ID कार्ड योजना में पंजीकरण के लिए स्वास्ते विभाग के CMO से प्राप्त प्रमान पत्र, शिक्षा प्राप्त डिगरी का प्रमान पत्र, निवास प्रमान पत्र, आय प्रमान पत्र, पहचान प्रमान पत्र, जाती प्रमान पत्र, दो रंगेन, पास्पोर्ट, साइ फोटो की जरूरत होगी आए अब जानते हैं कि अनोखी विकलांगता आईडी कार्ड योजना में ऑनलाइन पंजीकर्ण की प्रक्रिया किस तरह की है UD ID कार्ड के रजिस्ट्रेशन के लिए स्वावलंबन वेब पोर्टल के लिंक पर क्लिक करना होगा इस पेज में रजिस्टर विकल पर क्लिक करना होगा इसके बाद वहां दिया हुआ फॉर्म पूरा भरना होगा इसके लिए आवशक दस्तावेज और दो रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो अप्लोड करने के बाद सब्मिट का विकल पाएगा इस पर क्लिक करने पर रजिस्टरेशन का प्रोसेस पुरा होगा इसके बाद आवेदन करता के रजिस्टर्ड मोबाइल नमबर और इमेल आएड़ी पर एनरोल्मेंट नमबर का मेसेज आएगा अपने रजिस्टरेशन अप्लिकेशन के स्थिति जानने के लिए UDID Card Status इस लिंक का प्रियोग कीजिए पेज के खुलने पर अपना Enrollment लिखकर Go विकल पर प्लिक करिएगा अपना Unique Disability ID Card डाउन्लोड करने के लिए आपको Enrollment No. UDID संख्या जन्मतिती और कोड लिखकर लॉग इन करना होगा इसके बाद Download UDID Card पर क्लिक करने पर डाउन्लोड करना होगा इस कार की बन जाने के बाद दिव्यांग जनों को दस्तावेजों वप्रमान पत्रों का पुलिंदा लेकर नहीं गूमना पड़ेगा ये कार पूरे देश भर में मानने होगा सरकार की किसी भी योजना का लाब उठाने के लिए दिव्यांगों को इसी ID Card के तहट लाब दिया जाएगा इस योजना के तहट जिन लोगों के पहले से पंजियन हो रहे हैं उन्हें भी अब UDID Card के लिए दोबारा पंजिकरन करवाना होगा ताकि उन्हें सरकार द्वारा जारी यूनिक डिसेबिलिटी ID Card दिया जा सके समाज कल्यान के माध्यम से योजनाओं का लाब उठाने के लिए दिव्यांगों के पास यूनिक ID Card होना जरूरी है दिव्यांग जन इस ID Card के लिए पंजिकरन ग्राम पंचायत के अटल सेवा केंद्र या इमित्र या अपने मोबाईल से भी कर सकते हैं तो आज ही दिव्यांग जन UDID Card बनवाएं और सरकारी सेवाओं का लाब उठाएं